नमस्कार, तो आज हम आपको analytical ability and digital awareness B A B S C B com fifth sem की क्लास देने जा रहे हैं। और जो भी क्वेश्चन आपको, जिन क्वेश्चनों का आंसर आपको गलत लगे और जो भी प्रॉब्लम हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। हाँ, जैसे विरोधी का अर्थ शत्रु होता है तो विपत्ति का अर्थ कठिनाई होगा इसका। वन बाई नाइन अनुपात one by eighty one is equal to one by thirteen, तो ये नौ और इक्यासी, ये ये आपका नौ और नौ का वर्ग इक्यासी होगा, तो तेरह, तेरह का वर्ग कितना होगा एक सौ उनहत्तर, तो ये आंसर इसका सही है। इसी तरीका से ये दस का वर्ग है, ये ग्यारह का है, ये बारह का, अब जो नेक्स्ट आने वाला है वो तेरह का वर्ग होगा, तो ये आंसर इसका सी सही है। ए है, ए बी है, तो उल्टा चल गया अपन, तो ए से बी आया। तो ऐसा कौन सा शब्द है, ऐसा कौन सा शब्द है जिसके बाद पी आता है, तो ऐसे चारों में देख लेते हैं आप। पहला शब्द ओ, इसी में ओ है, ए ओ हो गया, ओ एक ही में है, इसलिए इसका आंसर यही चला जाए। इसमें आप देख सकते हैं तो नीचे दिए गए क्रमों में विषम संख्या या संख्या युग्म को चुनिए। तो इसमें ये देख सकते हैं कि जैसे सात दो नौ, इसका भी नौ हो रहा है, आठ एक नौ, इसका भी नौ हो रहा है, इसका भी नौ हो रहा है, लेकिन जब इसका योग जोड़ते हैं तो पाँच तीन आठ हो रहा है, इसलिए यही उत्तर इसका सही है। तो प्रश्न दिया गया है कि B O R I N G L Y में अक्षरों के ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर आते हैं जितने कि उनके बीच वर्णमाला में होते हैं, आगे तथा पीछे दोनों दिशा। तो तीन से अधिक या इनमें से कोई नहीं, या तीन या दो, तो इसमें आते हैं तीन से अधिक, इसका आंसर हो जाएगा ये सही। हल, ये हल है, तो आप देख सकते हैं किस तरीके का अरेंजमेंट किया गया है। तो बी और जी, बी यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए, इसमें कहा गया है यदि अंग्रेजी जो वर्णमाला है यानी कि ए बी सी डी है उसको विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो इस पर आधारित निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो बाएं से उन्नीसवें अक्षर के बाएं सातवां अक्षर क्या होगा, विपरीत क्रम में लिखना है तो हमें लिखना है क्या, जेड से लिखना है, जेड वाई एक्स इस तरीके से लिखना है तो बी ए। अब यहाँ से हम उन्नीसवें अक्षर चलेंगे। उन्नीसवें अक्षर का जहाँ मिलेगा हमें वहाँ से इस तरफ हम बाएं चलेंगे, तो बाएं अगर सात चलेंगे तो हमें ओ मिल जाएगा। इसमें क्या मिल जाएगा? ओ मिल जाएगा। और या ऐसे लिख सकते हैं कि उन्नीस में से सात गए, कितना बचा? बारह। तो जो मेन श्रृंखला है वहाँ से बारहवां अक्षर देख लेंगे। क्या बारहवां अक्षर हम देख लेंगे। इसका सॉल्यूशन है, आप देख सकते हैं। अब मेजरमेंट्स में ये देखा गया है कि आखिर मेजरमेंट किन शब्दों से मिलकर बनाया जा सकता है। इसमें एक एस है, इसमें दो एस, ये कैंसिल हो गया, और इसमें एल है, इसमें कहीं एल है नहीं, और इसलिए मास्टर के इसमें सभी अक्षर मिल जाएंगे, तो ये मास्टर शब्द से बनाया जा सकता है। ये इसका सॉल्यूशन है। गुड बाय के अक्षरों के क्रम को परिवर्तित किए बिना तथा प्रत्येक अक्षर का केवल एक ही बार प्रयोग करते हुए कितने स्वतंत्र शब्द बनाए जा सकते हैं? तो स्वतंत्र शब्द कितने बनाए जा सकते हैं? तो दो ही बनाए जाते हैं, गुड और बाय। इसका सॉल्यूशन है। अब दिए गए चार विकल्पों में से कौन सा विकल्प नीचे दिए गए चार शब्दों का सार्थक क्रम बनाएगा? अब सार्थक क्रम बनाना है इसमें, तो बीज का क्या करेंगे? बीज पहले अंकुरित होगा, फिर आपका पौधा बनेगा, फिर आपका फल बनेगा, फिर आपका फिर से बीज बन जाएगा। तो ये कौन सा क्रम दर्शा रहा है? डी दर्शा रहा है ये क्रम। अब इसमें भी सीक्वेंस बनाना है तो इसका भी सीक्वेंस आप देख लेते हैं। तो पहले आपका हो जाएगा डिवाइन, तो तीसरा नंबर यानी कि चौथा ऑप्शन अभी भी सही हो जाएगा क्योंकि तीसरा पहले नंबर पर, फिर है इसका डायरेक्ट, फिर डेविएस्ट, फिर आपका फर्स्ट और फिर आपका सेकंड। इस तरीके से इसका चौथा आंसर इसका सही हो जाएगा। सॉल्यूशन है। यदि किसी सांकेतिक भाषा में एल I R G को जी I R L लिखा जाता है तो आप समझ सकते हैं कि इसमें क्या कहा गया है कि इसमें एल है तो एंड में एल चला गया, तो इसी प्रकार इसका बी एंड में चला जाएगा, तो बी इसमें भी है और इसमें भी एंड में, इसमें भी एंड में, इससे आंसर ना मिला हमें। अब दूसरे नंबर पे तो आई है तो इसका भी दूसरे नंबर पे आई है, तो इसका ए दूसरे नंबर पे ए होना चाहिए, तो ए भी ए इसमें नहीं है तो ए कैंसिल हो गया, ए अब इसमें भी है और इसमें भी है। अब तीसरा अक्षर क्या है इसका? तीसरे अक्षर पे भी सेम टू सेम are है, इसमें भी आर है, तीसरे अक्षर पे एम होना चाहिए, तो तीसरे पे एम इसमें है, तो यही इसका सही है, बाकी ये गलत है और ये भी आपके गलत है। ये इसका सॉल्यूशन है।
अब आप देख सकते हैं कि निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक आप अध्ययन करें और उस पर एक आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो एक निश्चित कोड है, टीम ऑलवेज परफॉर्म वेल को हम V O B K I P S लिखा जाता है। तो वेल राउंडेड एबिलिटीज नीडेड को हम D P S U B S वो लिखेंगे। तो इसमें जो वो ऑप्शन आया और वो इसमें आया, तो इसमें कौन सा है, यहाँ से यहाँ तक जो इसमें भी मिल रहा है, इसमें वेल मिल रहा है, तो वेल को हम क्या कह देंगे, वो कह देंगे। अब तीसरा ऑलवेज नीडेड, इसमें ऑलवेज नीडेड टीम सपोर्ट को हम के आई हम पस सु लिखे जाते हैं। तो की हम पस और सु, तो पस इसमें लिखा है, पस इसमें लिखा है और पस इसमें लिखा है, तो कौन सा अक्षर इसमें मिल रहा है, क्योंकि बैल तो हो ही गया था, इसमें मिल रहा है आपकी टीम, तो हम टीम को क्या कह देंगे, पस कह देंगे। अब चौथा देख लेते हैं, सपोर्ट इंडिविजुअल एबिलिटीज बैल को हम क्या लिखेंगे, तो वो हम वो टर बस। इसमें हमें क्या मिल रहा है इसमें, तो इसमें देखो हम मिल रहा है और इसमें भी हम मिल रहा है, कौन सा है इसमें, सपोर्ट इंडिविजुअल वेल सपोर्ट, इसमें सपोर्ट मिल गया, सपोर्ट को हम क्या लिख देंगे, हम लिख देंगे। तो अब सपोर्ट को हम मिल गया, हम मिल गया और बस वो, वो मिल गया और बस, बस मिल गया, तो ये हमें मिल चुके हैं, बैल का भी मिल गया हमें। तो इंडिविजुअल को क्या लिखेंगे, तो इंडिविजुअल को हम टी आर लिखेंगे, सीधी सीधी बात है, इसको हम टी आर लिखेंगे। तो इसका सॉल्यूशन हमें ये है, इंडिविजुअल को पूछा है तो इंडिविजुअल का कोड इसमें क्या होगा, तो इसका टी आर होगा। क्या होगा इसका, टी आर, डी ऑप्शन सही है, ये इसका हल है। तो इंडिविजुअल को इसमें टी लिखा गया है, टी आर, ये टी आर सही है। एक पंक्ति में रमन का प्रारंभ से पंद्रहवां स्थान है तथा अंत से ग्यारहवां स्थान है, तो उस पंक्ति में कितने लोग हैं? तो आप देख सकते हैं कि ऐसे सवालों में तो पंद्रह को जोड़ लिया और ग्यारह को जोड़ लिया, तो कितना हो गया आपका, छब्बीस हो गया, छब्बीस हो गया। तो ये ग्यारहवां स्थान और पंद्रहवां स्थान, ये जो पंद्रह है ये ग्यारह है, मतलब ये अंत से जो आ रहा है वो पंद्रहवें को ग्यारह बोला जा रहा है, तो इसलिए जो इसमें छब्बीस हो रहा है उसमें से एक घटा देंगे तो पच्चीस बचेगा, तो इसका आंसर ए चला जाएगा। इस तरीके से इन प्रश्नों को हल करना है। किसी कक्षा या पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या, तो किसी एक व्यक्ति के बाएं या ऊपर के स्थान पर बैठा है तो उसी व्यक्ति के दाएं या नीचे के स्थान में से एक घटा देना।
इस तरीके से इसके फॉर्मूले हैं। तो जैसा हमने बताया, यदि ऐसा है तो उस तरीके से, यदि एक ही साइड में बैठे हो तो प्लस करना है, यदि विपरीत बैठे हो तो माइनस करना है, तो वो आ जाएंगे। जैसे इसमें से क्या है, ये प्रारंभ से और अंत से, तो आप समझ रहे हैं कि प्रारंभ पहला होगा या अंत क्या, एक दूसरे के विपरीत है, तो इसका जोड़ के हमने एक घटा दिया, इस तरह इसका जोड़ के हमने एक घटा दिया। और यदि सेम टू सेम आ जाते तो ये ए वाली संख्या को इस वाली संख्या को घटा देते हैं। तो अगर विपरीत से आता तो ये संख्या दोनों जोड़ी जाती है, उसमें से एक घटाया जाता है। और अगर ये एक ही स्थान प्रारंभ से पंद्रहवां और प्रारंभ से इक्कीसवां है तो इस तरीके से इनको फिर घटा दिया जाता है। और उसमें से इसी प्रकार से ये जो ये ये जिसमें घटेगा उसमें एक प्लस होगा और जिसमें जुड़ेगा उसमें एक माइनस होगा, अगर सेम सेम है। इसमें क्या है, अंजू प्रीति से छोटी है, तो आप लिख लेंगे अंजू, हम जैसे ए मान लेंगे ए अंजू है, अंजू प्रीति से छोटी है, तो यानी कि सीधी सीधी बात अंजू कैसी है, छोटी है, तो प्रीति यहाँ कहीं होगी ना। मोहन और जयंत प्रीति से बड़े हैं, तो मोहन और जयंत, तो ये मोहन है और ये जयंत है, ये दोनों बड़े हैं, ये कहीं भी हों, परंतु सुधा से छोटे हैं, तो ये सुधा इनसे बड़ी होगी, सुधा से छोटे हैं, जो श्रीधर की उम्र के बराबर है, जो श्रीधर के उम्र के बराबर है। अब सुधा हो गई यहाँ, यहाँ श्रीधर आ जाएगा, तो श्रीधर की उम्र के बराबर है, तो ये दोनों बराबर हो गए। अतः श्रीधर क्या है, श्रीधर क्या है, अब श्रीधर है तो सीधे सीधे अंजू से बड़ा है, अंजू क्या है, छोटी है और श्रीधर बड़ा है, तो श्रीधर क्या है, अंजू से बड़ा है, बस ये आ गया। ये आपका ये सॉल्यूशन है, देख सकते हैं। एक आदमी ने एक महिला की ओर कहा, इशारा करते हुए कहा, तो मान लो एक आदमी ने एक औरत की तरफ इशारा करते हुए कहा कि वह महिला की भाई का एकमात्र पुत्र है, इस आदमी का कौन हुआ, साला। आदमी का कौन हुआ, साला। लेकिन वह महिला कौन हुई आदमी, पत्नी की बुआ हुई, तो ये इसका आंसर है। ए की माँ की बहन है, ए की माँ बी की बहन है और सी की बेटी है। डी बेटी है बी की और बहन है ई की, तो सी का ई से क्या संबंध है? आंसर जाएगा नाना। क्या जाएगा, नाना या नानी। ये इसका सॉल्यूशन है, आप देख सकते हैं इस तरीके से नाना या नानी जाएगा। एक गोल टेबल के इर्द नियमित रूप से रखी गई कुर्सियां, छह कुर्सियों पर A B C D F अनिवार्यता उसी क्रम में नहीं बैठे। यह पाया जाता है कि ये बीच में है, और डी और एफ के सी विपरीत है। डी के सी विपरीत है, डी के, डी और ई की पड़ोस में कुर्सियां नहीं हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सत्य होना चाहिए? तो इसका सत्य कौन सा होना चाहिए, तो देख लेते हैं आखिर इसे किस क्रम से बैठाया गया है। तो आप देख सकते हैं, आप पढ़िए कि अब गोल टेबल भी है और छह कुर्सियां डली हैं। तो A B C D F अनिवार्यतः इसी क्रम में नहीं बैठे हैं, ये बैठे ही नहीं है, ए बीच में है तो ए को हमने बीच में बैठा लिया। डी और एफ के सी विपरीत है, तो ए बी बैठ गया डी और एफ के, ए, ए को हमने बैठा लिया डी और एफ के। सी विपरीत है डी के, अब जो ये, ये डी ए सी है, ये इसका विपरीत है, या ये विपरीत है। सी विपरीत को बैठा लिया किसके, डी के। डी और ई की पड़ोसी कुर्सियां हैं, तो डी और ई पड़ोस में नहीं है, तो डी और ई पड़ोसी नहीं है, इसका पड़ोसी बी है, ई को यहाँ बैठा दिया क्योंकि अब बी को यहाँ बैठा दिया, यहाँ बैठा दिया। तो अब पूछ रहा है कि कौन सा सत्य है, डी ई के विपरीत, पहला है ए बी के विपरीत है, ए बी के विपरीत है तो नहीं है, डी ई के विपरीत है तो नहीं है, सी बी का पड़ोसी है तो सी बी का पड़ोसी तो ये भी नहीं है, बी और ई पड़ोसी हैं तो बी और ई पड़ोसी हैं, ये सही है, ये सही है कि बी और ई पड़ोसी है, बी और ई पड़ोसी है। अब हम देख लेते हैं पांसा। अब पांसा में आप देख सकते हैं इसमें जो प्रश्न बताया गया है कि दिए गए पांसे में चार के विपरीत कौन सी संख्या है। तो चार के विपरीत पूछा गया है, मतलब इस चार के विपरीत पूछा गया है कौन सी संख्या है, तो हम देख लेते हैं। तो इसमें संख्या एक है और इसमें भी संख्या एक है और इसमें तीन है और इसमें भी तीन है, फलकें हैं समान रूप से मिल चुकी होती हैं। तो जो तीसरी संख्या होती है, तीसरी संख्या इसमें कौन सी है, ये वाली और ये वाली, ये एक दूसरे के विपरीत हो गई। तो दो के सामने कौन हो गया, पाँच हो गया। दो के सामने कौन हो गया, पाँच। इसमें पूछा चार के सामने पाँच, तो ये कैंसिल हो गया ना। दो के सामने तो पाँच हो गया, दो के सामने पाँच, तो इसका उत्तर ना तो ये हुआ और ना ये हुआ। अब छः, जब दो के सामने पाँच है, दो के सामने पाँच है, तो अब आ गया छः। उसमें से देख लेते हैं, इसमें दो भी मिल रहा और तीन भी मिल रहा है, इसमें भी दो मिल रहा है, इसमें भी तीन मिल रहा है। तो अब जब जब दो, हमने बताया था कि जब दो फलकें एक जैसी मिल जाती हैं तो जो तीसरी संख्या होती है वो उसके विपरीत होती है। तो एक के विपरीत कौन सी हो गई है, चार हो गया। तो अब एक के विपरीत चार हो गया तो चार के विपरीत एक होगा, तो इसका आंसर चला जाएगा दा, उत्तर इसका सही है।
नीचे पांच में दो स्थितियां दी गई हैं, जब एक शीर्ष पर होता है तो कौन संख्या तली में होगी। अब एक शीर्ष पर होता है तो कौन सी संख्या तली में होगी। अब इसमें तल पूछा है तो आप देख सकते हैं एक फल्क सेम है, तो पाँच के विपरीत कौन सा होगा? तीन, और एक के विपरीत होगी छः। तो आप समझ गए एक के विपरीत क्या आंसर चला जाएगा आपका? छः चला जाएगा। क्या चला जाएगा आपका? छः। अब देख लेते हैं ये वाला कथन और कारण। क्या भारत को कोई सैनिक बल नहीं रखना चाहिए? तो तर्क है क्या? नहीं, दुनिया के दूसरे देश अहिंसा में विश्वास नहीं रखते। अगर दूसरा इसका है, हाँ, बहुत से भारतीय अहिंसा में विश्वास रखते हैं। तो इसका क्या मतलब होगा? ना तो इसका फर्स्ट सही है और ना सेकंड सही है इसका। क्या भारत में कोई सैनिक कोई सैनिक बल नहीं रखना चाहिए? तो रखना चाहिए सैनिक बल ना, क्योंकि दुनिया के दूसरे देश अहिंसा में विश्वास रखते नहीं, ये तो गलत हो गया, पहले भी हिंसा में विश्वास रखते हैं। भारत के भारतीय अहिंसा में विश्वास रखते हैं नहीं, यहाँ भी कुछ नहीं है जो अहिंसा में विश्वास नहीं रखते, गांधी जी थे अकेले बस। तो इसका तर्क ना तो तर्क फर्स्ट सही है और ना तर्क सेकंड भी सही है। अब दूसरा कथन, पानी सौ डिग्री पर उबलता है, तो ये तो बात सही कि सौ डिग्री पर उबलता है। सेकंड, पानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ बन जाता है, तो ये इसकी कोई व्याख्या व्याख्या नहीं हुई। निष्कर्ष क्या, पानी कम दाब पर तथा कम ताप पर उबलता है। तो दोनों कथन तो सही है, लेकिन जो निष्कर्ष निकला इनका ये गलत है। तो ये कैसा हुआ? असंगत हुआ, कोई भी एक दूसरे का सपोर्ट कर ही नहीं रहा, तो असंगत हो गया। ये जो पॉइंट है ये असंगत है। तो निम्नलिखित में से प्रत्येक प्रश्न में से एक कथन तथा दो पूर्व अवधारणाएं दी गई हैं। कथन का अवलोकन कर ज्ञात करें कि कौन सी पूर्व अवधारणा कथन में निहित है। तो कथन क्या है? प्रधानाचार्य ने स्कूल स्टाफ को सूचित किया कि हमें ज़्यादा अध्यापक नियुक्त करने की आवश्यकता है। अवधारणा क्या है? पूर्व धारणाएं क्या है? फर्स्ट, अध्यापक उपलब्ध हैं, अध्यापक उपलब्ध ही नहीं है, क्योंकि जब तो ये कहा कि ज़्यादा अध्यापक नियुक्त करने की आवश्यकता है। दूसरा, वर्तमान अध्यापक अच्छे नहीं हैं, तो अच्छे भी हो सकते हैं, तो ये भी कथन, ये भी धारणा गलत है। तो इसका सा सही हो जाएगा, ना तो फर्स्ट ही और ना ही सेकंड, दोनों धारणाएं आपकी अंतर्निहित हैं। अब ये आपकी आकृति, निम्नलिखित आकृतियों में कौन सी आकृति उपाधि छात्रों, कला स्नातक और छात्रों, मतलब उपाधि छात्रों, कला स्नातक छात्रों और विज्ञान स्नातक छात्रों से संबंध को सूचित करती है कि जो छात्र हैं जो छात्र है वो तो कला के अलग और विज्ञान के अलग, लेकिन जो उपाधि है वो तो एक ही है ना। तो इसी प्रकार से चौकोरा में जो छात्र हैं वो अलग अलग इसमें दिख रहे हैं और उपाधि एक में, इसका आ सही। इसमें पूछा गया कि निम्नलिखित रेखा चित्र में जनसंख्या के तीन श्रेणियों के लिए तीन चित्र दिए गए। त्रिभुज प्रदर्शित करता है कि स्कूल अध्यापकों को, वर्ग प्रदर्शित करता है विवाहित व्यक्तियों को, और वृत्त प्रदर्शित करता है संयुक्त परिवार। तो देख सकते हैं आप। तो अब प्रश्न क्या है, विवाहित व्यक्ति जो कि संयुक्त परिवार में रहते हैं लेकिन स्कूल का अध्यापक नहीं, इन्हें कौन प्रदर्शित करता है? तो अध्यापक नहीं है तो अध्यापक को कौन प्रदर्शित करता है? त्रिभुज। तो जो त्रिभुज के अंतर्गत नहीं आते, संयुक्त परिवार में तो रहते हैं, संयुक्त परिवार को कौन प्रदर्शित करता है? तो व्रत प्रदर्शित करता है संयुक्त परिवार। और विवाहित व्यक्ति भी है और विवाह को कौन प्रदर्शित करता है? तो आपका विवाह को आपका वर्ग प्रदर्शित करता है और व्रत प्रदर्शित करता है संयुक्त परिवार को। तो विवाहित भी है और संयुक्त परिवार में भी है, लेकिन क्या है, स्कूल अध्यापक बिल्कुल भी नहीं है। क्वेश्चन ये कह रहा है। तो जो विवाहित भी है तो विवाहित में भी डी आ रहा है और आपका संयुक्त परिवार में भी डी आ रहा है। संयुक्त परिवार मतलब गोला के अंदर भी डी आ रहा है, चौकोरा के अंदर भी डी आ रहा है, तो इसके इसलिए आपका डी उत्तर इसका सही हो जाए, दा सही है। एक कारवां में पचास मुर्गी हैं, पैंतालीस बकरियां हैं और आठ ऊँट हैं और कुछ उनके रखवाले। समझना है इसको अच्छी तरीके से। पचास मुर्गी हैं।